Hello dear student, आप सभी का हमारी YouTube चैनल पे एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो यहाँ पे हम लेके आए हैं RPSC Botany का सेकेंड पेपर और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर वन से लेके 150 तक, यानी कि सारे क्वेश्चन पेपर सेकेंड का इसी वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पे 150 क्वेश्चन है और अभी तक आंसर की नहीं आई हुई है। तो अगर किसी क्वेश्चन में हो सकता है कि अगर गलत आंसर बताया जाए या आपको लगे कि किसी क्वेश्चन में डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो उस चीज़ को, उस चीज़ को सही किया जाएगा। और क्वेश्चन सॉल्व कराने से पहले एक चीज़ और कह दूँ कि चैनल पे नए हो तो प्लीज़ कर लो सब्सक्राइब। और हमारे पास देखो ना Botany का कोर्स भी अवेलेबल है। आप किसी भी एंट्रेंस एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो, MSc एंट्रेंस या असिस्टेंट प्रोफेसर, जहाँ पे Botany पूछा जाता है, तो हमारा कोर्स आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। आ, आप कोर्स के रिगार्डिंग पूछने के लिए, ज्वाइन करने के लिए इस पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं इस नंबर पे, ठीक है। तो चलो एक एक क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन बड़ी ही सिंपल टाइप के आए हैं। अगर कोई भी स्टूडेंट ट्वेल्थ लेवल तक अगर एनसीईआरटी पढ़ के गया होता तो ये सेकेंड पेपर आसानी से सॉल्व कर पाता। तो पहला क्वेश्चन है, plant mainly utilize the red and blue region of visible light during the photosynthesis, it was concluded first time by. तो ये देखो एंजल मैन का एक्सपेरिमेंट किया गया था, उन्होंने लिया था एल्गी का फिलामेंट, एल्गी का फिलामेंट लेके यहाँ पे एरोबिक बैक्टीरिया को ग्रो कराया था और अलग अलग वेवलेंथ ऑफ द लाइट दिया था। जिधर रेड लाइट था और जिधर ब्लू लाइट था वहाँ पे एरोबिक बैक्टीरिया का ग्रोथ ज़्यादा था। क्यों ज़्यादा था? क्योंकि बाई प्रोडक्ट के रूप में ऑक्सीजन निकल रहा था। ऑक्सीजन इसलिए यहाँ पे रेड और ब्लू में ज़्यादा निकल रहा था क्योंकि यहाँ पे आपका फोटोसिंथेसिस का रेट भी ज़्यादा था। तो ये समझ गए ना, एंजल मैन ने दिया था। किस एल्गी पे किया था ये आपको बताना है कमेंट सेक्शन में कि एंजल मैन ने अपना एक्सपेरिमेंट किस एल्गी पे किया था। इंजन हाउस ने बताया था कि light is necessary for the photosynthesis. Priestley ने वही प्लांट मिंट वाला ऑक्सीजन का खोज किया था, बताया था। वान नील ने बैक्टीरियल फोटोसिंथेसिस के बारे में बताया और इन्होंने बताया था कि सारे ऑर्गेनिज्म ऑक्सीजन को बाई प्रोडक्ट के रूप में नहीं रिलीज करते हैं, कुछ बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जो एच टू एस का एच यूज करके सल्फर को रिलीज करते हैं। अगला क्वेश्चन है, the immediate electron donor to P S one, donor to P S one. तो आपने जेड स्कीम के बारे में पढ़ा होगा, यहाँ पे पी एस टू हो जाता है, फिर इधर पी एस वन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे इधर प्लास्टोसाइनिन होता है, तो इलेक्ट्रॉन यहाँ से घूम के प्लास्टोसाइनिन के पास आता है, फिर प्लास्टोसाइनिन देता है पी एस वन को। तो पी एस वन का इमीडिएट इलेक्ट्रॉन डोनर कौन रहेगा? प्लास्टोसाइनिन रहेगा। तो ये बात आप याद कर लेना। Empirical formula of chlorophyll A क्या है? तो एम्पेरिकल फार्मूला क्लोरोफिल ए का होता है सी पचपन एच बहत्तर O five N four M G. तो बहुत ही सिंपली आप इसको भी कर सकते हैं। कंसीडर करना आपको फॉलोइंग स्टेटमेंट को और आपको आंसर बताना है कि submerge plant get C O two in form of carbonate and bicarbonate.
तो ये सही है कि भैया जो सबमर्ज प्लांट होते हैं सी ओ टू को कार्बोनेट एंड बाइकार्बोनेट के रूप में लेते हैं। Stomata are not present in submerge plant, तो ये भी बिल्कुल सही बात है, लेकिन असर्शन रीजन एक दूसरे से रिलेटेड नहीं है, तो आप कहोगे both assertion and reason are correct but is not correct explanation, ठीक, आप असर्शन, तो चौथा आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है जी, चलो अगले क्वेश्चन पे हम चलते हैं। Checking of an enzyme action by blocking of its active site is called. तो आप, अ, इसको एक्टिव साइट को ब्लॉक कर रहे हैं, मतलब कुछ ऐसे केमिकल या एनालॉग होते हैं जो एक्टिव साइट से बाइंड कर जाते हैं और रेट ऑफ रिएक्शन को इनहिबिट करते हैं, तो उसको हम बोलते हैं कंपिटेटिव इनहिबिशन। मैलोनेट वाला आपने सुना होगा क्रेब्स साइकिल में, तो उसको हम कंपिटेटिव इनहिबिशन बोलते हैं। ये बताओ कंपिटेटिव इनहिबिशन होता है तो वी मैक्स और के एम के ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है? तो के एम होता है बढ़ जाता है, वी मैक्स के ऊपर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है ना। सही बता रहा हूँ गलत? हाँ भाई कमेंट सेक्शन बताना। अगला क्वेश्चन है which of the following show facultative crassulacean acid metabolism, CAM pathway. Facultative CAM कौन है? तो ये मेसेम्ब्रेंथेनम, अ, क्रिस्टलिनियम है, तो ये आपका तीसरा राइट आंसर होगा। कार्बन डाइऑक्साइड कंपनसेशन पॉइंट क्या होता है? कैसे मतलब कार्बन डाइऑक्साइड कंपनसेशन पॉइंट होता है, अ, सी थ्री प्लांट में हाई होता है और सी फोर प्लांट में या तो एब्सेंट होता है या तो आप कहोगे लो होता है। तो high in C three plant and low in C four plant. अगला हमारा क्वेश्चन है the number of oxygen molecule release per photon of light. तो मतलब एक फोटान पड़ रहा है तो कितना ऑक्सीजन रिलीज हो रहा है, तो उसको क्वांटम यील्ड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Quantum yield. क्वांटम रिक्वायरमेंट होता है कि एक मालिक्यूल आप ऑक्सीजन को रिलीज करने के लिए कितना लाइट क्वांटा जरूरी है, तो वो होता है आपका क्वांटम रिक्वायरमेंट। तो आठ फुट ये एट होता है, क्वांटम रिक्वायरमेंट एट होता है और क्वांटम यील्ड 12.5% होता है। अब ये कैसे होता है, पढ़े होगे तो आपको पता होगा, ठीक है। Observe the following chemical reaction, और आपको पूछ रहा है कि एच टू ए क्या रिप्रेजेंट करता है। तो देखो ऑक्सीडेशन का मतलब होता है ब्रेकडाउन और रिडक्शन का मतलब होता है कि मालिक्यूल का बनना। तो देख रहे हो एच टू ए है, यहाँ पे टूट रहा है ना, टूट रहा माना कि यहाँ पे ऑक्सीडेशन हो रहा है इसका, तो ये सुटेबल ऑक्सीडाइजेबल कंपाउंड है। कहीं पे भी ब्रेकडाउन हो तो ऑक्सीडेशन, अगर वहाँ पे बन रहे दो मालिक्यूल एक दूसरे से जुड़ के कोई नया मालिक्यूल बनाए तो वो रिडक्शन है। समझ रहे हो बात को? फोटोसिंथेसिस में ऐसा ही होता है ना, एच टू ओ जो होता है वो टूटता है तो उसका ऑक्सीडेशन होता है, सी ओ टू, अ, जुड़ के ग्लूकोज बनाता है तो उसका रिडक्शन होता है। तो उसी हिसाब से वही चीज़ दिया हुआ ही है यहाँ पे, समझ गए बात को। प्रोटोक्लोरोफिल डिफर करता है क्लोरोफिल में, किसके लैकिंग में?
तो प्रोटोक्लोरोफिल में क्या होता है, यहाँ पे दो हाइड्रोजन एटम नहीं होता यहाँ पे वन पायरॉल रिंग में, तो तीसरा इसका राइट आंसर होगा। अगला हमारा क्वेश्चन है, which amino acid is one of the entry point of ammonia या amine assimilation into amino acid, तो ये ग्लूटामेट होगा। आप गोगेट पाथवे सब पढ़ोगे तो वहाँ पे आएगा। ऐसा कौन सा एंजाइम है जो कि नाइट्रोजन को अमोनिया में फिक्स करता है, तो ये आपका नाइट्रोजिनेज होगा। ये बताओ नाइट्रोजिनेज में कौन सा मेटल होता है जो एक्टिवेशन का काम करता है, कौन सा होता है? बिल्कुल सही बात, मॉलिब्डेनम होता है, ये बात याद रखना। The first eukaryotic example of two component signal transduction system, तो टू कंपोनेंट फास्फोरिले सिस्टम आपको देखा जाता है एथिलीन के रिसेप्टर्स में। अगर आप बात करें टू कंपोनेंट सिग्नलिंग पाथवे तो साइटोकाइनिन भी, भी होता है, तो साइटोकाइनिन है नहीं यहाँ पे, तो आप एथाइलिन मारोगे। Conversion of fat into carbohydrate कहाँ पे टेक्स प्लेस होता है, तो ये ग्लाइऑक्सिलेट साइकिल में होता है। तो ये सब एकदम डायरेक्ट सिंपल क्वेश्चन है। Beta oxidation of fatty acid कहाँ पे होता है, तो देखो beta oxidation of fatty acid mitochondria में भी होता है, पेरोक्सिसोम में भी होता है। तो इसको आप चैलेंज कर सकते हो। देखो अब आरपीएससी इसका क्या आंसर बताती है ना। ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो करेक्टली मैच नहीं है, तो गिब्स ने फ्री एनर्जी के बारे में बताया था, डेल्टा जी के बारे में। मिचेल ने देखो 1978 में आ, बताया था किसके बारे में, एटीपी सिंथेसिस, कीमो ऑस्मोटिक थ्योरी के बताया। मास फ्लो हाइपोथेसिस तो मंच ने बताया था, किसने बताया था, मंच ने बताया था। तो यही आपका आंसर होगा। आर्नर ने फोटोफास्फोराइलेशन के बारे में बताया, केल्विन ने डार्क रिएक्शन के बारे में बताया। ठीक है जी, तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं हम। हमारा अगला क्वेश्चन है, during seed germination conversion of fat into sucrose is completed in. तो यह सबसे पहले ग्लाइऑक्सीसोम में होता है, फिर माइटोकॉन्ड्रिया में, फिर साइटोसोल में एक्चुअल होता है। तो glyoxysome, mitochondria and cytosol involve होते हैं। नाइट्रोजन फिक्सेशन वाले ऑर्गेनिज्म जो होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, तो ऐसे ऑर्गेनिज्म जो नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं, ऐसे बैक्टीरिया, कुछ फंजाई भी होते हैं, कुछ साइनोबैक्टीरिया होते हैं, तो उसे डाई एजोट्रॉप बोलते हैं। टू पाथवे आप अमोनिया एसिमिलेशन, तो वो गोगेट पाथवे और जी डी एच पाथवे है, तो अभी हम ऊपर ही बात कर रहे थे इसके बारे में। अगला हमारा क्वेश्चन है, which of the following not a second messenger in signal transduction. तो देखो डैग है, आप I P three DAG pathway पढ़ते हो, कैल्शियम भी है second messenger, C A M P है, लेकिन माइटोजन एक्टिवेटेड प्रोटीन नहीं है, तो आपका आंसर देखो यही होगा, ये चौथा वाला आंसर होगा। तो फ्रैंकिया कह रहा है कि फ्रैंकिया किसके साथ सिम्बायोटिक रिलेशनशिप बनाता है, तो फ्रैंकिया को हम एक्टिनोराइजल सिम्बायोटिक बैक्टीरिया बोलते हैं, जो नॉन लेग्यूम प्लांट के साथ बनाता है, तो ये एलनस होगा। ठीक है, अगला हमारा क्वेश्चन है, what is required in both photosynthesis and respiration. तो साइटोक्रोम दोनों के लिए जरूरी है भाई, आप समझ जाओ। रेस्पिरेटरी क्वेश्चन को हम कैसे डिनोट करते हैं, तो C O two and by O two, मतलब कितना सी ओ टू लिया जा रहा है और कितना ओ टू रिलीज किया जा रहा है, सॉरी कितना ओ टू लिया जा रहा है, कितना सी ओ टू रिलीज किया जा रहा है, ये आपका रेस्पिरेटरी क्वेश्चन होता है। अरे हाँ, जैसे 0.7 होता है फैट के लिए, 0.8 होता है प्रोटीन के लिए, मोर देन 1 होता है किसके लिए, ऑर्गेनिक एसिड के लिए, 4 होता है ऑक्जेलिक एसिड के लिए, ठीक है, 1 होता है कार्बोहाइड्रेट के लिए और 0 होता है कैम पाथवे के लिए। तो ये सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एरोबिक रेस्पिरेटरी पाथवे को हम क्या बोलते हैं, तो इसको हम बोलते हैं एम्फीबोलिक पाथवे। क्या बोलते हैं इसको? एम्फीबोलिक पाथवे बोलते हैं, क्योंकि क्रेब्स साइकिल में एक्चुअली में ब्रेकडाउन होने के साथ साथ भी फॉर्मेशन भी होता है चीज़ों का, ठीक, जैसे क्लोरोफिल हो गया ये सब। लाइट कंपनसेशन पॉइंट क्या होता है? Light compensation point is a point where rate of photosynthesis, uh, become the equal rate of respiration, जहाँ पे क्या हो दोनों का हो जाए, rate of is equal to rate of respiration. Last electron receptor in respiration कौन होगा, तो वो हो जाएगा ऑक्सीजन आपका। इनहिबिटर कौन है ऑक्सीडेटिव फास्फोराइलेशन का, तो देखो ऑक्सीडेटिव फास्फोराइलेशन का इनहिबिटर बोले तो एजाइड भी होगा, साइनाइड भी होगा, टू फोर डी भी होगा, लेकिन मोस्ट करेक्ट हम दो के साथ चलेंगे, दो होगा साइनाइड जो एक्चुअली में आपके कॉम्प्लेक्स 4 को इनहिबिट करेगा। अगला हमारा क्वेश्चन है सेलुलर रेस्पिरेशन में जो, अ, होता है टर्मिनल ऑक्सीडेशन पे कौन सा साइटोक्रोम है जो इलेक्ट्रॉन देता है ऑक्सीजन को, तो वो ए थ्री है। सकुलेंट प्लांट में आर क्यू कितना होता है, तो अभी हमने बताया 0 होता है, ऊपर ही बताया था। टीसीए साइकिल में क्रेब्स साइकिल में क्यों कहते हैं, उसमें 3 कार्बोक्सिलिक एसिड किसमें किसमें होता है, तो वो साइट्रिक एसिड, आइसोसाइट्रिक एसिड और ऑक्जेलोसक्सिनिक एसिड में होता है। The reagent commonly use to test seed viability, कोई सीड जर्मिनेट कर सकता है कि नहीं कर सकता है, तो वो टेट्राजोलियम साल्ट, जिसका हम काम अगर केमिकल नाम बताए तो 235 ट्राईफेनिल टेट्राजोलियम क्लोराइड होगा। ये क्वेश्चन कई जगह पूछा गया है ना। In the production of ethanol pyruvic acid first converted to acetaldehyde by the enzyme, तो ये पायरुवेट डी कार्बोक्सिलेज के द्वारा होता है, ठीक है। अगला हमारा क्वेश्चन है which of the following is example of true alkaloid, तो ट्रू एल्कलॉइड कौन है इसमें से, तो निकोटीन जो है आपका यहाँ पे होगा ट्रू एल्कलॉइड। अगला हमारा क्वेश्चन है which of the following plant is an example of showing exceptionally long dormancy period in life, तो लुपिन का जो सीड है बहुत सम-, ज़्यादा समय तक डॉर्मेंट कंडीशन में रहेगा, ठीक है, बाद में ग्रो करेगा। जिब्रेलिन को सबसे पहले क्रिस्टलाइज फॉर्म में किसने किया था, तो वो किया था याबूता और हयासी ने। अ, खोजा किसने था, कुरोसावा ने खोजा था जापान से 1926 में, बैकेंड डिजीज ऑफ सीडलिंग।
अगर हम प्लांट को एक्सपोज करते हैं new fluctuating pattern of light, the biological clock may be reset with the time to confirm the new pattern. इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? तो इसको हम बोलते हैं इन इनट्रेनमेंट। मतलब हम प्लांट अपने आप को ट्रेन कर रहा है कि भैया हमको कब अपने स्टोमेटा को खोलना है, कब बंद करना है, तो ये हम इंट्रेनमेंट कर रहे हैं इसको। सर्केडियन रिदम नहीं, इंट्रेनमेंट होगा इसका right answer. Which of the following pair is not correctly match? तो ऑक्सिन कराता है एपिकल डोमिनेंस, जिब्रेलिन इलोंगेशन यानी बोल्टिंग कराता है, साइटोकाइनिन सेल डिवीजन कराता है, लेकिन एब्सिसिक एसिड ब्रेक डॉर्मेंसी नहीं करता। ये जी ए थ्री का काम है, जिब्रेलिन का काम है, तो यही राइट आंसर होगा। Positive phototropism is due to elongation of cell, तो ऑक्सीजन की वजह से होता है। तो जो, अ, आपका, अ, से, शेडेड एरिया में ज़्यादा ग्रोथ होता है और जो लाइट वाला एरिया होता है वहाँ पे कम होता है, बेंडिंग होता है ना। देखो ऐसे मान लो एक प्लांट है, ऐसे स्टेम है मान लो, इधर से लाइट आ रहा है ना, लाइट आ रहा है तो इधर ऐसे झुकेगा, तो झुकेगा तो पीछे के साइड में ग्रोथ ज़्यादा होगा, इधर मोटाएगा, तो शेडेड एरिया में ग्रोथ ज़्यादा है, इधर कम है, समझ गए। अगला हमारा क्वेश्चन है, which of the following biomolecule does not help in mitigating abiotic stress in plant. तो देखो सैलिसिलिक एसिड एबायोटिक में रहेगा, फिनोलिक्स रहेगा, एब्सिसिक एसिड रहेगा, लेकिन ये विक्टोरिन जो है ये बायोटिक स्ट्रेस के लिए है। अगर प्लांट में कोई पैथोजन या सब आ रहा है तो ये बायोटिक स्ट्रेस में काम करेगा। Which of the following is a plant secondary metabolite. तो देखो प्लांट सेकेंडरी मेटाबोलाइट जो है इसको पोलेटिन है, ये सब प्राइमरी मेटाबोलाइट है, लिग्निन, जिब्रेलिन, पे, अ, पेक्टिन। जिब्रेलिन को यद्यपि सेकेंडरी मेटाबोलाइट में हम कभी-कभी रखते हैं, लेकिन इसका डायरेक्ट रोल होता है प्लांट में। देखो जिसका डायरेक्ट रोल है प्लांट में वो प्राइमरी मेटाबोलाइट, जिसका इनडायरेक्ट रोल है वो सेकेंडरी मेटाबोलाइट। चूज करना है आपको रॉन्ग स्टेटमेंट को, देखते हैं। Prokaryote is a cell whose genetic material is present throughout the cell while in eukaryote genetic material is well organized into the nucleus. ये सही बात है। The DNA of both prokaryote and eukaryote is tightly associated with specific protein to form nucleoprotein. तो ये अभी हम होल्ड पे करते हैं, यही राइट आंसर हो सकता है, इसको होल्ड पे करो। The assembly of amino acid into protein occur by the same mechanism in all prokaryote as well as eukaryote. तो ये तो सही है भाई, क्योंकि जेनेटिक कोड समान होते हैं एक दूसरे का। The mechanism of protein synthesis is different in prokaryote and eukaryotic. तो डिफरेंट, अ, नहीं होते हैं, लगभग डिफरेंट होते हैं, ये कंफर्म करना आप। The mechanism of protein synthesis is different in prokaryotic and eukaryotic, लगभग सेम ही होते हैं ये, क्यों जी सेम ही होते हैं ना। प्रोटीन से ट्रांसलेशन ट्रांसक्रिप्शन अलग अलग, मान लो वहाँ पे जैसे अस्सी एस होता है, यहाँ पे, अ, सेवेंटी एस होता है प्रोकैरियोट में, तो ये भी हम सही मान, ये चीज़ गलत दिया गया है तो इसको हम राइट आंसर मान के चलते हैं। अ, क्योंकि देखो यहाँ पे प्रोकैरियोट में भी कुछ प्रोटीन होते हैं, tightly associated with specific protein to form nucleoprotein.
तो दूसरा और चौथा में है, तो आप, आप ये बताओ क्या होना चाहिए, दूसरा होना चाहिए या चौथा, बताना। 41 का क्या होगा आंसर, दूसरा होगा या चौथा होगा। चलो अगले चलते हैं। Conversion of fat into sugar in plant occur through, तो ये ग्लाइऑक्सीसोम में होता है, ये सिंपल क्वेश्चन है। Flowering in day neutral plant occur during, तो ये, अ, मतलब इसको फोटो पीरियड की जरूरत नहीं होती, ये डिपेंडेंट नहीं होता, तो रिगार्डलेस ऑफ फोटो पीरियड होगा, मतलब उसको लाइट से कोई मतलब ही नहीं है, कितना भी लाइट दो कितना भी डार्क पीरियड दो। फ्लूइड मोज़ेक मॉडल किसने दिया था, तो फ्लूइड मोज़ेक मॉडल दिया था आपका सिंगर एंड निकोलसन ने। हर्षे एंड चेज ने आपका बताया था ओपेरान के नहीं, हर्षे एंड चेज ने बताया था बैक्टीरियोफेज एक्सपेरिमेंट के बारे में। निरेनबर्ग एंड खुराना ने जेनेटिक कोड के ऊपर काम किया था, इन्होंने डबल स्टैंडर्ड डीएनए के ऊपर काम किया था। अगला हमारा क्वेश्चन है, if the base sequence of the strand of a DNA ये है दिया गया, तो आरएनए में क्या स्टैंड होगा। तो आप देखो यहाँ पे सी है तो जी आ जाएगा, ए के आगे यू आ जाएगा और यहाँ पे ए, तो जी यू ए वाला होगा, तो जी यू ए आ जाएगा, यहाँ पे ए के जगह क्या आ जाएगा, यू आ जाएगा, यहाँ पे ए आ जाएगा, यहाँ पे जी यू ए जी, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, ये वाला तीसरा वाला आ जाएगा। बस आपको करना क्या है ना, बस ए, यहाँ पे डीएनए रहता तो एडिनिन की जगह थाइमिन आता, लेकिन यहाँ पे यूरेसिल आ जाएगा, आरएनए की बात कर रहे हैं ना। माइक्रोबॉडीज कौन है इसमें से, तो माइक्रोबॉडीज है पेरोक्सिसोम और ग्लाइऑक्सीसोम। सीक्वेंस ऑफ एंजाइम कौन है, थाइमिन, थाइमिन डाइमर को रिपेयर करने के दौरान कौन होता है, तो सबसे पहले आता है इंडोन्यूक्लियस जो कि कट लगाता है, फिर पॉलीमरेज आता है, फिर लाइगेज आता है, तो दूसरा होगा आपका right answer. Which type of DNA is known to have 12 nucleotide base pair in a turn, तो ये आपका जेड डीएनए आपको पता है। ये बताओ जेड डीएनए लेफ्ट हैंडेड होता है कि राइट हैंडेड, बहुत सिंपल क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, कमेंट सेक्शन में बताना। In rapidly dividing cell endoplasmic reticulum, तो अगर कोई सेल है बहुत तेजी के साथ डिवाइड कर रहा है तो उसमें एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पुअरली डेवलप होगा, उसको टाइम ही नहीं मिलेगा एकदम टोटली डेवलप होने का। डीएनए पॉलीमरेज सबसे पहले किसने खोजा था, तो कॉर्नबर्ग ने खोजा था, इन्होंने डीएनए के बारे में बताया था भैया, पता ही है। Mitochondrial DNA is similar to prokaryote DNA, बिल्कुल सही बात है। Mitochondria are through thought to be evolve from the prokaryote, ये भी सही है। तो assertion and reason both are correct and reason is the correct explanation of the assertion, ठीक है, तो ये पहला हो जाएगा आंसर। लैम्प ब्रश क्रोमोसोम आपको पता है उसाइट ऑफ द एम्फीबियन में मिलता है, ये मियोटिक बाइवेलेंट है, ठीक है, डिप्लोटीन सब स्टेज में देखा जाता है। DNA damage mostly induced by UV light, तो यूवी लाइट दोगे तो डीएनए में क्या बन जाएगा, पायरिमिडिन डाइमर बन जाएगा, ठीक है, थाइमिन डाइमर या पायरिमिडिन डाइमर आप कहोगे। सैट क्रोमोसोम आपको कहाँ पे देखा जाएगा, तो जो क्रोमोसोम पे सेकेंडरी, अ, कंस्ट्रिक्शन होता है उसको सैट क्रोमोसोम हम बोलते हैं।
अगला क्वेश्चन है, निगेटिव सुपर कॉइलिंग को रिमूव करने के लिए कौन सा एंजाइम हेल्प करता है रिप्लिकेशन के द्वारा? तो वो टोपो आइसोमरेज है, सेकेंड एक्चुअली में जिसे हम गायरेज बोलते हैं ना। अगला हमारा क्वेश्चन है, नेम देना है साइंटिस्ट का जिन्होंने बताया था ओमनी सेलुला ई सेलुली के बारे में, यानी कि new cell arises from the pre existing cell, तो आपका रुडोल्फ विर्को है, ठीक है। स्लाइडन एंड स्वान ने दिया था सेल थ्योरी, हैबरलैंड ने टोटोपोटेंसी के बारे में बताया, स्वान ने बताया कि cell wall is the defining feature of the plant. Kinetochore क्या होता है? काइनेटोकोर आपका है protein which bind at the centromere, protein which bind at centromere, which bind, क्या दोनों एक ही जैसा लग रहा है ना? Protein which bind at centromere, protein which bind at centrosome, अच्छा सही है, तो सेंट्रोमियर पहला वाला ज़्यादा सही रहेगा। In which pair of the chromosome Down syndrome क्यों होता है? तो डाउन सिंड्रोम ट्राइसोमी की वजह से होता है, ट्वेंटी फर्स्ट क्रोमोसोम की वजह से ना। न्यूक्लिक एसिड किसका पॉलीमर है? तो nucleic acid is the polymer of nucleotide <clears throat> A, तो ओनली ए इज करेक्ट आएगा ना। ट्राईपार्टाइट स्ट्रक्चर कब आपको देखा जाता है? तो ट्राईपार्टाइट स्ट्रक्चर आपका बनता है क्रॉसिंग ओवर के दौरान, और क्रॉसिंग ओवर होता है पैकेटिन सब स्टेज में। सेंट्रोमियर कब डिवाइड करता है? तो सेंट्रोमियर डिवाइड करता है एनाफेज सेकेंड में। एनाफेज फर्स्ट में तो आधे आधे क्रोमोसोम पोल पे चले जाते हैं, फिर एनाफेज सेकेंड आता है तो सेंट्रोमियर डिवाइड करता है। <clears throat> The contrasting pair of the factor Mendelian cross are called, तो इसको जो कंट्रास्टिंग पेयर ऑफ कलेक्टर थे, alternate form of the gene जो थे, उसको हम एलीलोमार्फ बोलते हैं, एलील बोलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, एक minute, in the genetic transformation of the bacteria the transforming element was identified as DNA. तो देखो ना, सबसे पहले एक्सपेरिमेंट किया था ग्रिफिथ ने, तो वो नहीं पता कर पाए थे, वो तो बस बता रहे थे ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल पॉलीसेकेराइड है ना, लेकिन एक्चुअल में पता कर लिया था कि DNA is a transforming principle 1944 में एवेरी मैक्लियाड एंड मैकार्टी ने। फिर फाइनल प्रूफ दिया था हर्षे एंड चेज ने उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ बावन में, 1952 में बैक्टीरियोफेज एक्सपेरिमेंट करके, टी टू बैक्टीरियोफेज के द्वारा। ऐसा कौन सा फेनामेना है जहाँ पे जेनेटिक मटेरियल रिलीज किया जाता है वन स्टेन के द्वारा और दूसरा स्टेन इसको ले लेता है विदाउट कमिंग इन कॉन्टेक्ट? तो ये होता है एक्चुअली में ट्रांसफॉर्मेशन, मतलब एक बैक्टीरिया दो बैक्टीरिया रहते हैं मीडिया में, एक बैक्टीरिया डीएनए यहाँ पे रिलीज कर दिया, दूसरा बैक्टीरिया ले लिया, तो ये ट्रांसफॉर्मेशन है। ट्रांसडक्शन के बारे में जिंडर एंड लिडरबर्ग ने बताया था, जहाँ पे बैक्टीरियोफेज हेल्प कर रहा था। अगला क्वेश्चन है, who discovered gene interaction by studying inheritance of shape of comb, comb of cock. तो ये बैटसन एंड पुनेट ने किया था। रेशियो आपका एक्चुअली मिल रहा था 9331। आप कहोगे ये मेंडेलियन का, तो मेंडल का वो क्या था कि भैया मेंडल का जो क्रॉस था वहाँ पे वन करेक्टर को लेके आ रहा था ना, यहाँ पे दो करेक्टर था।
अगला हमारा क्वेश्चन है when the phenotypic and genotypic ratio एक दूसरे के समान रहे, वन टू वन आए तो क्या रहेगा? तो वो आपका रहेगा इनकम्प्लीट डोमिनेंस, जिसके बारे में बताया था कार्ल कोलेंस ने स्नैपड्रैगन और मिराबिलिस के ऊपर एक्सपेरिमेंट करके। अगला क्वेश्चन है cytoplasmic male sterility is govern through Mendelian inheritance. ये गलत बात है, साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस होता है, यहाँ पे, अ, मेंडेलियन क्रॉस नहीं काम आता, रेसिप्रोकल क्रॉस काम आता। The gene responsible for the cytoplasmic male sterility are located at mitochondrial DNA, तो ये सही है। तो assertion is wrong, reason is correct होगा। अगला हमारा क्वेश्चन है, मैच करना है आपको रेशियो, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो आपका पहले देख लेते हैं, डुप्लीकेट जीन होगा फिफ्टीन रेशियो वन, पॉलीमेरिक होगा nine is to six into one, और आपका होगा रिसेसिव स्टेटिस होगा नाइन थ्री फोर, इनहिबिटरी होगा थर्टीन इन थ्री। तो पहला का थ्री मैच हो जाएगा और पहला का थ्री मैच होगा तो यही आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है, पहला वाला। अगला हमारा क्वेश्चन है the diploid number of chromosome in tomato is twenty four, how many linkage group. तो लिंकेज ग्रुप पता करने के लिए हैप्लॉयड क्रोमोसोम ले लोगे, वही लिंकेज। अगर किसी के पास दस क्रोमोसोम है तो लिंकेज ग्रुप उसमें पाँच आएगा, तो यहाँ पे ट्वेंटी फोर है तो आधा कर दो तो ट्वेल्व आ जाएगा। The mapping unit centimargan use to linkage map is equal to one percent recombination progeny, तो वन परसेंट आएगा तो ये टेस्ट क्रॉस इसे बोलेंगे, अरे one ratio one test cross. Consider the statement यहाँ पे दिया गया है, first cross F one plant is cross to the parents of dominant phenotype, no recessive individual are obtain. तो ये आपका, अ, क्या है, फिर दूसरा देख लेते हैं, F one plant is cross with the recessive parent, both phenotype appear in progeny. तो देखो बड़ा अजीब दिया गया है ये, both crosses are reciprocal cross, तो ये हो रेसिप्रोकल क्रॉस हो सकता है। इस क्वेश्चन को मैं स्किप करता हूँ, अ, बड़ा टाइम लगेगा इसको, तो इसको आप बताना देख के क्या होगा। सेवेंटी वन का क्वेश्चन, ठीक है, नहीं तो मैं हम डिस्कशन करेंगे ना आज टेलीग्राम पे, तो देख लेंगे इसको। अगला हमारा क्वेश्चन है the codon for A U G, तो A U G is the initiation codon जो कि मेथियोनिन को कोड करता है। How many codon are obtained by double code system, तो डबल कोड सिस्टम करोगे तो चार गुणे ऐसे करोगे तो चार गुणे चार आ जाएगा सिक्सटीन, ठीक है, सिक्सटीन कोडान आएगा। Which enzyme catalysis transcription of R N A in bacteria, तो ये D N A dependent R N A polymerase रहेगा जो ट्रांसक्रिप्शन कराएगा। मैच करना है आपको, मैच कराना है आपको ये क्वेश्चन।
तो आपका मैच कराओगे तो रेक बी सी डी जो रहेगा वो मैच करेगा आपका किससे, ये protein that track along the DNA recognise double strand break. तो ये रैक बी सी डी रहेगा ना, तो ये पता करेगा कि कहाँ पे डबल स्टैंडर्ड ब्रेक है। तो ए का मैच हो जाएगा एफ में और बी का ये देखो, और ये S S B, S S B जो रहेगा ये कोट करेगा ब्रोकन एंड ऑफ क्रोमोसोम, तो डी का ई मैच हो जाएगा। क्या मैच हो जाएगा डी का, डी का मैच हो जाएगा ई। तो देख लेते हैं डी का ई कहीं पे है क्या, डी का देखो ई एक में ही है, ठीक है। तो आपका आंसर आना चाहिए ये वाला चौथा। चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। FISH fluorescence in situ hybridisation किसका टेक्निक है, तो ये डिटेक्ट करता है, लोकेट करता है specific DNA sequence on the chromosome, तो ये तीसरा ही होगा। Ribosome in prokaryote cell bind to, तो प्रोक्रियाटिक सेल में ट्रांसलेशन के दौरान राइबोसोम जो होता है वो साइन डालगैनो सीक्वेंस से बाइंड करता है, तो ये आपका सही है। प्रमोटर से तो आरएनए पॉलीमरेज बाइंड करता है भाई। कोजक सीक्वेंस देखो, ये कोजक सीक्वेंस भी जरूरी है ट्रांसलेशन के लिए, प्रोटीन सिंथेसिस के लिए यूक्रियाटिक में। अब देखो आपको जीन मैपिंग से क्वेश्चन आया हुआ है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। देख लो सबसे ज़्यादा डिस्टेंस किसके किसके बीच में है, जो ज़्यादा डिस्टेंस जिसके बीच में रहेगा वो एकदम किनारे किनारे पर रहेंगे। तो ए और बी में छः है, तो ए और बी को एकदम किनारे किनारे पर ढूंढना है, तो यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे नहीं है, तो यहीं पे है। ए और बी किनारे किनारे पे है। ए डी में देखोगे डिस्टेंस कम रहेगा three point five, C D में भी डिस्टेंस कम रहेगा। बस आपको ये बड़ा वाला खोज लेना है और आंसर आपका मिल जाएगा। A change in single amino acid that result from a point mutation in DNA, तो ये तरह, एक तरह का कैसा, अ, म्यूटेशन आएगा, ये आपका मिससेंस म्यूटेशन कहेंगे। अमीनो एसिड का सीक्वेंस चेंज हो जाएगा यहाँ पे। इनिशिएशन ऑफ पॉलीपेप्टाइड मतलब प्रोटीन सिंथेसिस कराना है, ट्रांसलेशन कराना है, तो, अ, कौन अमीनो एसिड वहाँ पे आएगा, मेथियोनिन आएगा ए यू जी के साथ। देखो क्वेश्चन कितना रिपीट हुआ है ना। Which plant use by Hugo de Vries for mutational theory, तो ओइनोथेरा लेमेरिकियाना के ऊपर इन्होंने काम किया और इन्होंने म्यूटेशन के बारे में बताया। ए एफ एल पी के बारे में पूछा है, तो producer, uh, procedure for A F L P combine some feature of each R F L P and R A P D, तो ये सही है। It involve restriction digestion of genomic D N A, ये भी सही है। The end of resulting fragment are modified by ligating them to appropriate adapter, ये भी सही है। तो A B C all correct. In the control of wild type lactose operon if glucose is absent that, अगर लैक्टोज प्रेजेंट रहेगा तो लैक ओपरान को ऑन करना रहेगा, लैक ओपरान को ऑन करना है तो सीएमपी का लेवल हाई होना चाहिए और ट्रांसक्रिप्शन होना चाहिए, तो सीएमपी का लेवल हाई और ट्रांसक्रिप्शन मिलाकर, क्योंकि लैक्टोज है ना, कैटाबॉलिक रिप्रेशन पढ़े होगे आप। In the in vitro technique for haploid plant, Dhatura anoxia वाला यहाँ पे दिया है, तो गुहा एंड माहेश्वरी ने किया था। स्कूग एंड मिलर ने आर्टिफिशियल साइटोकाइनिन के बारे में बताया था, Murashige and Skoog M S medium के बारे में बताए थे और ये टोटिपोटेंसी के बारे में बताए थे। Which type of bond responsible for secondary structure of protein, देखो प्राइमरी स्ट्रक्चर में होता है only peptide bond, secondary structure में आता है इंटरमालिकुलर और इंट्रामालिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ठीक, तो दूसरा आ जाएगा।
The selection method of vegetative propagation of plant, तो इसको हम बोलते हैं वेजिटेटिव प्रोपोगेशन होता है तो सारे सारे प्लांट जो रहेंगे एक जैसे रहेंगे, जेनेटिक मटेरियल एक जैसा रहेगा, तो क्लोनल सिलेक्शन उसे बोलेंगे। The progeny of single homozygous self pollinated plant, तो इसको हम बोलते हैं प्योर लाइन। हेट्रोसिस देखो दिया है, बहुत जरूरी है, जी एस सल ने यह टर्म दिया था। हाइब्रिड बिगोर इसे बोलते हैं। Superiority of the progeny for this parent, मतलब जो प्रोजेनी होते हैं पेरेंट से बेटर होते हैं। A group of plant produce from a single plant through asexual reproduction, तो कोई भी यहाँ पे क्रॉसिंग ओवर वेरिएशन आ ही नहीं रहा है, तो इसको हम क्लोन बोलते हैं। Abnormality that occur during micro propagation by use of plant tissue culture method include, तो इसको मिक्सो ऑटोट्रॉफी होगा, पुअर और पुअर क्यूटिकल डेवलपमेंट हो सकता है, मतलब सही से न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा, क्यूटिकल सही से डेवलप नहीं होगा। Which of the following is not a plant derive initiator, तो देखो प्लांट डिराइव जैसे पेक्टिन हो, पेक्टिन तो है, सेलुलोज भी है। अब देखो यहाँ पे इर्गोस्टेरॉल और काइटिन दोनों फंजाई से मिलता है, तो आंसर दोनों हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, लेकिन ज़्यादा करेक्ट इर्गोस्टेरॉल में मार के चलता हूँ। An plant is required to be disinfected prior to placing in the culture, this is done by, तो आप डिसइंफेक्शन के लिए आप क्लोरेक्स का यूज कर सकते हैं या सोडियम हाइपोक्लोराइड का यूज कर सकते हैं। हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम में आ, क्या क्या जरूरी है, उनके अजप्शन क्या है, तो वहाँ पे देखो no selection, no mutation, no migration, no random mating, no no genetic variation in population, no reproduction in population. Reproduction तो देखो होना चाहिए ना सेल्फ, तो आपका आंसर जो है पहला आना चाहिए। ऑल आप दिच कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे नो रिप्रोडक्शन दे दिया है ना, इसलिए ऑल नहीं करेंगे, पहला करेंगे। अगला हमारा क्वेश्चन है in vitro production of secondary metabolite. तो सेकेंडरी मेटाबोलाइट के प्रोडक्शन के लिए हम सस्पेंशन कल्चर करते हैं, cell suspension culture. Which compound is responsible for steady and continuous release of iron into the MS medium, तो आयरन करना है तो EDTA, सोडियम EDTA का यूज करेंगे, EDTA एथिलीन टेट्राडाइएमीन ऐसे करके कुछ फुल फॉर्म है ना, बताना कमेंट सेक्शन में। Addition of which of the following substance is essential for isolation and culture of protoplast to prevent their rupture, तो ऑस्मोटिकम आप यूज करोगे, ऑस्मोटिकम वहाँ पे दोगे तो फिर वहाँ पे रिलीज होगा। साइंटिस्ट जिन्होंने डिमॉन्स्ट्रेट किया एंजाइम का यूज करके प्रोटोप्लास्ट, तो वो थे कॉकिंग। अब प्लांट डेवलपमेंट में सोमेटिक एम्ब्रियो का डेवलपमेंट में क्या रहेगा, सिंगल सेल रहेगा, फिर ग्रुप ऑफ द सेल रहेगा, फिर ग्लोबुलर स्टेज आएगा, फिर हर्ट शेप्ड आएगा, फिर टारपीडो, तो यही तीसरा वाला सही होगा। सोमा क्लोनल वेरिएशन क्या होता है, सोमा क्लोनल वेरिएशन में रहेगा Somaclonal variation is a characteristic feature of, तो इसका रहेगा मेरे हिसाब से redifferentiation and direct somatic embryogenesis आ जाएगा। मतलब ऐसे सेल जो डिवीजन कैपेसिटी लॉस्ट कर चुके थे फिर से उसमें आ रहा है तो उसमें सोमाक्लोनल वेरिएशन आएगा। The cell totipotency in plant experimentally proved by, तो ये रीनर्ट और स्टीवर्ट ने किया था कैरोट के ऊपर काम करके। आइडेंटिफाई करना है आपको correct ascending order of vector insert size के आधार पर, तो सबसे छोटा इंसर्ट साइज रहेगा प्लाज्मिड का, फिर फेज का, फिर कास्मिड का, फिर बैक और फिर एग का। आपको बताना है कि जीनोमिक लाइब्रेरी या कहे तो ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट में किस, अ, वेक्टर का यूज किया गया। ध्यान से सुनो क्वेश्चन, मैं पूछ रहा हूँ आपको, ह्यून-, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट जो हुआ था उसमें किस वेक्टर का यूज किया गया था। अब देखो ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, आपको अलग-अलग टेक्निक दिया गया, साइंटिस्ट का नाम बताना है। तो पीसीआर को कैरी मुलिस ने बनाया, ए का थ्री और ए का थ्री यहाँ पे है। जंपिंग जीन के बारे में बारबरा मैकलिंगटोंग ने बताया, बी का वन, बी का वन, ठीक है। डीएनए फिंगर प्रिंटिंग के बारे में एलेक जेफरीन बताया, सी का फोर, तो सी का फोर देखो यहाँ है तो आंसर यही हो जाएगा। डीएनए पॉलीमरेज के बारे में कार्नबर्ग ने बताया। देखो डीएनए पॉलीमरेज वाला एक ऐसे ही क्वेश्चन पूछा था अलग से, तो देखो ये हो गया ना रिपीट। अगला क्वेश्चन है, which of the following method of micro propagation does not help increasing genetic diversity। तो क्लोनल प्रोपोगेशन करोगे तो वहाँ पे सब एक जैसे रहेंगे भाई, ठीक है, तो जेनेटिक डाइवर्सिटी उससे बढ़ेगा ही नहीं, तो ये हो जाएगा चौथा। अगला हमारा क्वेश्चन है, what is true for RTPCR। तो आरटीपीसीआर के लिए क्या ट्रू नहीं, क्या ट्रू है? तो it create multiple, multiple copy of DNA molecule from a mRNA। तो आरटीपीसीआर है ना, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, तो आप आरएनए से डीएनए ही तो बनाओगे, फ्रॉम नॉन डीएनए, तो डीएनए बनाओगे ना, तीसरा ज़्यादा सही रहेगा, तीसरा ही होगा। Which of the following GM food was create to address the problem of vitamin A deficiency in human being? तो इसके लिए गोल्डन राइस पुत्रकियस ने बनाया था, ठीक है। फ्लेवर्स और वैरायटी बनाया गया कि उसका सेल्फ लाइफ बढ़ाया जाए आरएनए इंटरफेरेंस का यूज करके। जीन नॉकआउट, जीन नॉकआउट हुआ जिसका हम एलिमिनेट कर दिए, मतलब जीन नॉकआउट किया गया जिसको हम एलिमिनेट कर दिए, उसको ख़त्म कर दिए। That has been eliminated from species during evolution. Which of the following is the correct sequence of step in gene cloning experiment involve vector? तो सबसे पहले आप क्या करोगे, रिस्ट्रिक्शन डाइजेशन करोगे डीएनए का, दूसरा पहले होगा, फिर क्या करोगे, मिक्सिंग करोगे टू फोर, फिर क्या करोगे आप डीएनए लाइगेशन करोगे two four one two, sorry two four three one, two four, एक मिनट, सबसे पहले टू होगा, फिर फोर होगा, फिर क्या होगा वन होगा, फिर थ्री होगा, तो ये वाला।
A collection of recombinant recombinant vector which contain fragment of chromosomal DNA, तो इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम जीनोमिक लाइब्रेरी बोलते हैं। क्या जीनोमिक लाइब्रेरी बोलोगे ना, ज़्यादा करेक्ट ए होना चाहिए, one. Consider the following statement for testing in case of paternity distribute DNA fingerprinting is very important technique. मतलब कौन किसका बच्चा है, कौन किसका, अ, पापा है, उसके लिए यूज होता है। It employ the principle of poly, polymorphism in the DNA sequence as the polymorphism, ये सही है, तो दोनों सही है भाई, दोनों, तो करेक्ट एक्सप्लेनेशन होगा। The twentieth anniversary of the Cartagena protocol on the biosafety for the protection of biodiversity, ये कब मनाया गया, किस ईयर में सेलिब्रेट किया गया? तो ये 2024 में सेलिब्रेट किया गया। The correct sequence of the three step of polymerase chain reaction, तो सबसे पहले होता है डीनेचुरेशन, फिर होता है एनेलिंग, फिर होता है पॉलीमराइजेशन। अगला हमारा क्वेश्चन है the committee form for the approval of release of transgenic plant, तो वो जियाग था, जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी था, तो ये दूसरा होगा राइट आंसर। बैसिलस थुरिंजिएंसिस जो कि, अ, इंसेक्ट रेजिस्टेंट प्लांट बनाने में काम करता था, कौन सा जीन था? क्राई जीन था। कॉस्मिड में जो ये कास साइट आता है कहाँ से आता है? तो ये वायरस से आता है, जो हमारा है lambda phage. Which of the following pair are correctly match? Type two restriction and cutting DNA at specific site, तो ये तो यही सही होगा, एकदम करेक्ट। डीएनए लाइगेज रिमूव नहीं करता है, इंडो एक्सोन्यूक्लियर ज्वाइन नहीं कराता है, reverse transcription making a DNA from an mRNA, ये भी तो सही दिया है, तो ए डी है क्या? हाँ ए डी है। चलो अगला क्वेश्चन है, what is the primary use of DNA fingerprinting in forensic science? तो to identify individual based on the genetic polymorphism, यही सही होगा भाई। अगला हमारा क्वेश्चन है, ऐसा कौन सा एलिमेंट है जो हम जीन गन में यूज करते हैं ट्रांसफॉर्मेशन में? तो वो गोल्ड या टंगस्टन है, तो यहाँ पे टंगस्टन दिया गया है। जीन सैनफोर्ड ने बनाया था 1984 में ना। Which of the following factor affect the fidelity of DNA polymerase? तो डीएनए पॉलीमरेज कितने अच्छे तरीके से काम कर सके, तो ये magnesium concentration, pH, annealing temperature सब, अ, काम करता है, सब पे डिपेंडेंट होता है। आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट चूज करना है। Trademark is symbol that help to distinguish one product from another, बिल्कुल सही बात है भाई। Trademark help consumer to identify product और कंपनी, ये भी सही है। Trademark registered by a person और company can not be use commercially, commercially किया जा सकता है भाई, तो ये गलत है, यानी कि यही सही आंसर होगा। Trademark include design, shape, number, slogan, smell, sound, etc, बिल्कुल सही बात है। ट्रेडमार्क का मतलब है लोगो वोगो से, ठीक है, कि आपकी जो बिजनेस है, आपका जो ब्रांड है, उसको कैसे पहचाना जाता है। Which of the following PCR technology allow quantification of the specific PCR product at particular time, तो इसको हम बोलते हैं, पार्टिकुलर टाइम की बात कर रहे हैं ना, टाइम आ गया, देखो टाइम है तो रियल टाइम पीसीआर कहेंगे। अगला हमारा क्वेश्चन है, In binomial distribution if N is equal to eight, तो मैं आंसर बताते चलता हूँ, आंसर इसका अब सॉल्व कराने पे आंसर देख लो आप, मैच कर लेना। फोर बाई टू आएगा इसका, four by three. In a biological experiment comparing the growth of plant species which statistical test is suitable, तो इसके लिए एनोवा एनालिसिस ऑफ वेरिएंस किया जाता है। अगला हमारा क्वेश्चन है the rank coefficient of correlation is calculated by which formula, तो आपको ये फार्मूला याद करना पड़ेगा, R is equal to R is equal to one minus six E D square by N square minus N करना पड़ेगा आपको इसके लिए। द वेरिएंस ऑफ सैंपल, तो वेरिएंस कब, देखो वेरिएंस तो आपका स्क्वायर में होता है ना, तो ये कभी भी निगेटिव नहीं हो सकता, कैन नेवर बी निगेटिव। अगला हमारा क्वेश्चन है which is most commonly used constitutive promoter, मतलब जो हमेशा एक्टिव रहे, तो वो है आपका thirty five S promoter, cauliflower mosaic virus में पढ़ा होगा आपने। Which of the following is not a discrete probability distribution, तो डिस्क्रीट प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन कौन नहीं है, वो normal distribution, discrete probability distribution नहीं है। Which of the following measure of the central tendency is unaffected by extreme value, तो देखो आप मीडियम निकालो, जो लास्ट वाली वैल्यू है वो कम रहे या ज़्यादा, मीडियम नहीं अफेक्ट होता क्योंकि मीडियम तो मिड वैल्यू होता है ना, तो मीडियन होगा। अगला क्वेश्चन होगा the coefficient of variation of the series is forty percent and standard deviation is twenty, arithmetic mean कितना होगा, तो ये आएगा फिफ्टी आपका। ANOVA is a technique of analysis आप, तो एनोवा से हम वेरिएंस निकालते हैं। A bag contain ten black and twenty white seed, तो आप इसको प्रोबेबिलिटी uh, से निकालेंगे तो वन बाई थ्री इसका आंसर आ जाएगा। The standard error of the mean is essential measure of, तो the normal distribution score around sample mean, तो इसका आना चाहिए पहला आंसर। अगर गलत हो तो आप कमेंट सेक्शन बता देना। अब देखो when a plant wilt the sequence of event will be follow, तो प्लांट विल करता है तो विल्ट होता है, तो सबसे पहले क्या होता है, एक्सोऑस्मोसिस होता है, फिर क्या होता है आपका प्लाज्मोलिसिस होता है, फिर टेम्परेरी, फिर उसके बाद परमानेंट विल्टिंग होता है। तो तीसरा होगा इसका राइट आंसर। और living continuum of cell connected by plasmodesmata, तो प्लाज्मोडेस्मेटा के थ्रू कनेक्शन है तो उसको हम सिम्प्लास्ट बोलते हैं। लकड़ी वकड़ी होती है, वुडन लॉग होता है, वो फूल जाता है रैनी सीजन में, तो उस वो क्यों फूलता है, वो इम्बाइबेशन प्रेशर की वजह से। Water will move from the region of, तो water always move from the higher water potential to the lower water potential, तो ये सब बहुत सिंपल है। If N S L the value of osmotic potential is the ten और एंड प्रेशर पोटेंशियल इतना है, तो ओ पी माइनस टी पी ये करोगे तो जीरो, टेन में से टेन घटाओगे जीरो ए टी एम आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है कह रहा है which of the following sequence correctly explain the ascending order, मतलब बढ़ते हुए क्रम में डीपीडी। तो सबसे कम डीपीडी आपका कहाँ पे रहेगा? आपका रूट हेयर में कम डीपीडी, फिर कॉर्टिकल सेल में ज़्यादा डीपीडी, फिर उससे ज़्यादा मेसोफिल। डीपीडी कैसे बढ़ेगा? जब उसमें साल्यूट ऐड करोगे। अगला क्वेश्चन है, पल्सेशन थ्योरी दिया था जेसी बोस ने, मास फ्लो मंच ने दिया था, ट्रांसपायरेशन पुल थ्योरी दिया था Dixon and Jolly, relay pump Godlewski ने दिया था। तो डी का पहला देख लो कहाँ है, डी का पहला है इसमें। Venous cell fully flaccid, which one of the following. Flaccid का मतलब है कि भैया पिचक गया एकदम, टर्गर प्रेशर लगा ही नहीं रहा वाल पे, तो टर्गर प्रेशर एकदम जीरो होगा। वाल प्रेशर भी जीरो कर सकते हैं, लेकिन टर्गर ज़्यादा सही रहेगा। Transfer of sugar from sieve element to receiver, तो देखो ये होता है फ्लोएम अनलोडिंग। क्या होता है? सोर्स में आए शुगर तो उसको फ्लोएम लोडिंग, मतलब सीव एलिमेंट में फ्लोएम लोडिंग हो रहा है, फिर उसको सिंक में ऐसा स्टोर करके रखा है, अनलोडिंग कहेंगे। एटीपी डिपेंडेंट होता है। को एंजाइम क्या होता है? तो coenzyme is a vitamin which a part of the enzyme. Inorganic part नहीं, ऑर्गेनिक होता है ना, तो सही सही कह सकते थे, तो दूसरा होगा। द पेप्टाइडल ट्रांसफरेज एक्टिविटी किसके अंदर होता है? तो लार्ज सब यूनिट के अंदर होता है, फिफ्टी एस राइबोसोम में। एंजाइम जो होता है बायोलॉजिकल कैटालिस्ट होता है, कौन है जो ट्रू है? तो enzyme increase the requirement of activation energy, जो कि गलत है। एंजाइम आर कंज्यूम, जो कि गलत है। एंजाइम आर हाईली स्पेसिफिक, जो कि सही है। एक particular one gene one enzyme hypothesis by Beadle and Tatum, Neurospora crassa from the ascomycetes, पढ़े हो ना। Enzyme function optimally at any pH, नहीं भाई डीनेचर हो जाएगा। An enzyme required for the hydrolyzing the food reservoir in the castor seed. Castor seed में क्या रहता है? लिपिड रहता है ना, तो लाइपेज इसके लिए जरूर रहेगा। Absorption of ion against concentration gradients हो तो डोनन इक्विलिब्रियम के थ्रू होगा ये। अगला हमारा क्वेश्चन है which of the following is a coenzyme. तो को एंजाइम कौन कौन आएगा? एटीपी आ जाएगा, एनडी आ जाएगा एंड टीपीपी आ जाएगा। Which enzyme was first to obtain in crystallize form? तो सुमनर ने किया था सबसे पहले यूरियोज को क्रिस्टलाइज जैक बिन से। Choose the wrong statement from the following in competitive inhibition. Inhibitor resemblance in the substrate molecule, ये सही है आपका। Competition between substrate and inhibitor to occupy the active site, ये भी सही है। Binding the inhibitor to active site decline the enzyme reaction, तो ये भी सही है। By lowering concentration of effective enzyme they themselves participate at the increase the reaction rate, नहीं भाई आप इंक्रीज करोगे सबस्ट्रेट को तो आपका रेट ऑफ रिएक्शन इंक्रीज होगा, यानी कि ये गलत है, तो यही आपका आंसर आ जाएगा। The first artificial enzyme ribonuclease A was synthesize by, तो गट्टे एंड मेरीफेल्ड ने इसको सिंथेसाइज किया था। An enzyme stat when subjected to electric field separate into two fraction each catalyze the same reaction, मतलब एक एंजाइम था, दो अलग अलग एंजाइम बन गया, दोनों एक ही रिएक्शन को करा रहे हैं, यानी कि एक जैसे हैं, यानी आइसो एंजाइम है।
समझ गए? तो इतने क्वेश्चन को हमने देख लिया है 42 मिनट में। तो भाई कमेंट सेक्शन में बताना, एक आध दो क्वेश्चन मिस हुए हैं उसका आप आंसर बता देना। लेकिन वही चीज़ है, एक आध दो क्वेश्चन से टेंशन नहीं लेते हैं। आप CUET की तैयारी कर रहे हो, CPET का या इलाहाबाद का, ये क्वेश्चन जरूरी है। तो चलो कोर्स में आना हो तो कोर्स में आ सकते हो। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.